सो हेलो एबरिवान यह सी एट के क्वार्टर टू के रिजल्ट तो आगे यहाँ पर देखेंगे इस शेयर के यहाँ पर क्वार्टर टू के रिजल्ट कैसे आए हैं तो शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर टोटल इंकम से तो एरली बेसिस में इंकम जो है 3,4,693 था जो इस 33,785 यहाँ पर हो किया है विश्ले क्वार्टर यह 3, tutor ग 17,424 था जा याँ आप देख सकते हैं Yearly Bages से यहाँ पर quarterly Bages समें इंक्रीशमेंट दे ने को मिला है और quarterly basis से यहाँ पर yearly basis में इंक्रीशमेंट हुआ है। अब यहाँ पर देख लेते हैं चो टोटब expenses yearly basis में यहाँ पर जो है 2,78,131 था जो यहाँ पर इस quarter 3,13,517 देखने को मिला है पिछले quarter यहाँ पर 2,97,961 था यानि आप देख सकते हैं yearly basis में यहाँ पर इस quarter में increasement देखने को मिला है पिछले quarter से भी यहाँ पर जो है increasement हुआ है यानि कि income के साथ-साथ expense भी यहाँ पर increase हुए है बाकी बात करें यहाँ पर इस share के total comprehensive income की total comprehensive income yearly basis में 20,801 था जो अब यहाँ पर quarterly basis में 14,227 हो किया है पिछले बार यह 14,878 था यानि yearly basis से इस quarter में decrease यहाँ पर देखने को मिला है और पिछले quarter से भी यहाँ पर इस quarter में जो है decrease हुआ है अब यहाँ पर earning पर share देखे तो वो yearly basis में 49,23 पैसे था इस बार यहाँ पर 33,75 पैसे आया है पिछले बार यह 36,89 पैसे था यानि आप देख सकते हैं पिछले quarter से यहाँ पर इस quarter में decrease देखने को मिला है और यहाँ पर पिछले quarter से भी यहाँ पर इस quarter में decrease देखने को मिला है overall यहाँ पर जो share के हम analyze करके देखे total comprehensive income और earning पर share यहाँ पर इस share का अच्छा देखने को नहीं मिल रखा है बाकी बात करते हैं यहाँ पर इस share के price level की तो 2,901 रुपे price है यहाँ पर 1.49% तक के negative returns देखने को मिले हैं और यहाँ पर revenue अच्छा नहीं रहा है मतलब revenue अच्छा रहा है लेकिन यहाँ पर profit अच्छे नहीं रहे हैं तो अभी के लिए hold करना ही ठीक रहेगा बाकी इस वज़े से आज थोड़ी बहुत गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है और बाकी आप चाहे तो long term के perspective से hold यहाँ पर कर सकते हैं